देखिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है question number ten, one upon one minus cos two x. इसका कैसे करेंगे? इसमें भी cos two x का ऐसा फार्मूला खोल देंगे कि वन कैंसिल हो जाए, ठीक। तो cos two x, cos two x के वन वाले दो फार्मूले होते हैं, कौन कौन से? एक होता है two cos square x minus one और दूसरा होता है one minus two sine square x, ठीक। अब देखो यहाँ पे वन प्लस का है, माइनस वाला होना चाहिए। अगर हम ये वाला लगाते हैं तो यहाँ पे आगे माइनस चिन्ह है तो बदल जाएगा, मतलब अगर हम प्लस वाला लगाएँ चिन्ह बदल कर भी माइनस हो जाएगा, ठीक। तो ये वाला सूत्र अब की बार ये वाला सूत्र लगेगा, तो क्या हो जाएगा, integration one upon one minus one minus two sine square x d x बराबर one integration one upon one minus, जब ब्रैकेट हटा देंगे तो क्या होगा, अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, plus two sine square x d x, minus one और प्लस वन कैंसिल, क्या बचा one upon two sine square x और ये d x. One upon two बाहर कर लेंगे तो वन अपान टू बाहर हो गया, क्या बचा one upon sine square x d x. इसके बाद क्या होगा, one upon two sine square x को जब ऊपर लाएँगे तो क्या हो जाएगा, cosec square x d x. Cosec square x का इंटीग्रेशन क्या होता है, कोसेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, अभी बताया था क्या होता है, माइनस काट एक्स और प्लस सी, तो कितना हो गया minus one upon two cot x plus c, ठीक। क्वेश्चन समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला दिया है eleven number, integration root one minus cos two x d x. इसका भी ऐसे कर लेंगे, तो इसमें cos two x का कौन सा सूत्र खोलना पड़ेगा, one minus two sine square x. क्या हो गया, बराबर रूट के अंदर वन माइनस ब्रैकेट लगा लिया, cos two x का सूत्र क्या होता है, one minus two sine square x और ये डी एक्स बराबर इंटीग्रेशन वन माइनस, जब ये ब्रैकेट हटाएँगे तो क्या होगा, अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, one plus two sine square x d x, minus one और प्लस वन कैंसिल, क्या हो बचा, integration root two sine square x d x. अब वर्गमूल कर लेते हैं, क्या हो गया, integration root two sine square x का वर्गमूल हो जाएगा sine x d x, root two बाहर कर लेते हैं, root two integration sine x d x. Sine x का इंटीग्रेशन क्या होता है बताइए, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स का क्या होता है, minus cos x plus c. तो क्या हो जाएगा, रूट टू साइन एक्स का इंटीग्रेशन हो गया minus cos x plus c. तो टोटल कितना आ गया, माइनस रूट दो कॉस एक्स प्लस सी। तो इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, माइनस रूट दो कॉस एक्स प्लस सी। ठीक, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन दिया है इंटीग्रेशन रूट के अंदर है one plus sine two x d x, इसका इंटीग्रेशन कैसे किया जाएगा। देखो एक सूत्र पढ़ा है sine square x plus cos square x बराबर वन, पढ़ा है, ठीक। तो हम इस वन के स्थान पर sine square x plus cos square x लिख सकते हैं, और sine two x, sine two x का फार्मूला पढ़ा है two sine x into cos x, तो वन के स्थान पर हम ये वाला सूत्र प्रयोग करेंगे। तो क्या लिखेंगे, बराबर इंटीग्रेशन रूट के अंदर लिखेंगे, वन के स्थान पर लिखेंगे sine square x plus cos square x, ठीक, प्लस, और साइन टू एक्स का सूत्र क्या होता है, two sine x cos x और ये डी एक्स। तो देखो रूट के अंदर एक फार्मूला बन गया, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, तो a square plus b square plus two a b, a square plus b square plus two a b किसका फार्मूला होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा sine x plus cos x का होल स्क्वायर। ठीक, जब इसका वर्गमूल करेंगे तो क्या होगा, स्क्वायर और वर्गमूल दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। क्या बचेगा, sine x plus cos x और ये dx। ठीक, अब क्या करते हैं, दोनों का इंटीग्रेशन अलग अलग कर लेते हैं। क्या बनेगा, बराबर sine x d x plus cos x d x. Sine x का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स प्लस, और कॉस एक्स का क्या होता है, साइन एक्स प्लस सी। ऐसे छोड़ दो या सही से लिख सकते हैं sine x minus cos x plus c. तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, sine x minus cos x plus c. एक बार फिर देख लो, देखो इसमें क्या करते हैं, वन के स्थान पर हम ये वाला सूत्र लगा देते हैं। ठीक, वन के स्थान पर ये सूत्र लिख सकते हैं क्योंकि ये सूत्र होता है। और साइन टू एक्स का सूत्र क्या होता है, two sine x cos x. तो साइन टू एक्स के स्थान पर हमने ये लगा दिया। ठीक, अब देखो ये, ये होल स्क्वायर बन गया। इसको ए मान लें, अगर इसको बी मान लें तो बन जाएगा a square plus b square plus two a b. A plus b का होल स्क्वायर होता है तो बन गया sine x plus cos x का होल स्क्वायर। अगली लाइन में क्या हो जाएगा, यही स्क्वायर और वर्गमूल दोनों हट जाएंगे, यही बचेगा। अब इसका क्या करते हैं, दोनों को, दोनों पदों को हम अलग-अलग इंटीग्रेशन कर लेते हैं। ठीक, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है साइन एक्स, और इसको सही से लिख लिया। ठीक, तो इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, sine x minus cos x plus c. ठीक, समझ में आ गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, integration sine x plus cos x upon root के अंदर है one plus sine two x और डी एक्स। ठीक, इसका भी बिल्कुल ऐसे ही करेंगे जैसे हमने बारह नंबर किया है। क्या बनेगा, बराबर integration sine x plus cos x upon वन के स्थान पर क्या लिखेंगे, sine square x plus cos square x, क्योंकि साइन टू एक्स में कोई ऐसा फार्मूला तो होता नहीं जो वन कट जाए, ठीक, इसीलिए इसको ऐसे लिखेंगे। और साइन टू एक्स का सूत्र क्या होता है, two sine x into cos x और ये डी एक्स। ये क्या बन गया, देखो A square plus B square plus two A B के रूप का है, तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। क्या हो गया, integration sine x plus cos x upon root के अंदर हो गया sine x plus cos x का होल स्क्वायर और ये d x. Integration sine x plus cos x upon, इसका जब वर्गमूल करेंगे तो क्या होगा, स्क्वायर और वर्गमूल दोनों हट जाएगा, क्या बचेगा, sine x plus cos x और ये डी एक्स। तो ये पूरा पूरा कैंसिल हो गया, क्या बचा, इंटीग्रेशन वन डी एक्स, और वन का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स प्लस सी। ठीक, ये सारे फार्मूले याद कर लेना। ठीक, इसके बाद अगला क्वेश्चन है integration cos two x upon one plus sine two x d x. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताओ इसको कैसे करें। देखो इसमें क्या करते हैं, इसका जो हर है बिल्कुल यही तो है, तो जैसे हमने इस वाले क्वेश्चन का हर हल किया है बिल्कुल ऐसे इसका भी करेंगे। ठीक, और cos टू एक्स का एक सूत्र होता है, cos टू एक्स का सूत्र पड़ा होगा साइन और कॉस दोनों के पद में क्या होता है, cos square x minus sine square x. ठीक, देखो क्या लिखते हैं इसका, बराबर इंटीग्रेशन cos टू एक्स का सूत्र कौन सा खोलेंगे, कॉस और साइन दोनों के पद में जो होगा वो वाला खोलेंगे। ठीक, cos square x minus sine square x upon, और इसको बिल्कुल ऐसे ही हल करेंगे। क्या बनेगा, वन के स्थान पर लिख लेंगे sine square x plus cos square x और प्लस, और साइन टू एक्स का सूत्र होता है two sine x cos x और ये डी एक्स। देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, A square minus B square लिखा है। A square minus B square बराबर सूत्र क्या होता है, A square minus B square बराबर फार्मूला क्या होता है, एक ब्रैकेट में माइनस होता है दूसरे में प्लस। ये वर्गांतर वाला पढ़ा है। ठीक, तो यहां पर क्या बनेगा, पहले ब्रैकेट में आएगा cos x minus sine x और दूसरे ब्रैकेट में चला जाएगा cos x plus sine x, और नीचे क्या हो जाएगा sine x plus cos x का होल स्क्वायर। बनेगा कि नहीं बनेगा? ठीक, और dx। अगली लाइन में integration cos x minus sine x, दूसरे ब्रैकेट में cos x plus sine x, इसका जब वर्गमूल करेंगे तो क्या होगा, स्क्वायर और वर्गमूल हट जाएगा, तो क्या बचेगा sine x plus cos x और dx। तो देखो ये पूरा और ये पूरा तो कैंसिल हो गया, sine x plus cos x हो चाहे cos x plus sine x, दोनों बराबर है, प्लस में चाहे जिसको आगे पीछे लिख सकते हैं। ठीक, बचा क्या अपना cos x minus sine x और ये dx, दोनों को, दोनों का अलग-अलग इंटीग्रेशन कर लेते हैं। हो जाएगा integration cos x dx minus integration sine x dx। Cos x का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स माइनस, और साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स क्या होता है, और प्लस सी। अगली लाइन में क्या हो जाएगा, साइन एक्स और minus minus plus cos x plus c. तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, sine x plus cos x plus c. अच्छा सवाल है, समझ में आ गया? ठीक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, integration cos square x by two d x. बताओ इसका इंटीग्रेशन कैसे किया जाएगा? हमने बताया था कि cos square x, tan square x, sine square x, cot square x, sine cube x, cos cube x का इंटीग्रेशन नहीं होता है, तो इसको हम चेंज करेंगे ना, तो cos square x by two को चेंज करने के लिए ऐसा सूत्र बताइए जिसमें cos square x by two होता हो। देखो साइन से भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन साइन स्क्वायर का भी नहीं समाकलन होता है, तो cos टू एक्स का सूत्र खोलेंगे। ठीक, देखो cos टू एक्स का, यही cos x का, cos x का cos के पद वाला ही सूत्र खोलेंगे, क्या बनेगा, cos x बराबर two cos square x by two minus one, ये होता है सूत्र। तो यहां से cos square x by two की हम वैल्यू निकाल लेते हैं। ठीक, वन को इधर लाएंगे तो प्लस का हो जाएगा वन प्लस cos x बराबर two cos square x by two. अगली लाइन में ये दो इसके नीचे आ जाएगा, क्या हो जाएगा, one plus cos x upon two बराबर cos square x by two. ठीक, तो cos square x by two की वैल्यू क्या आएगी, one plus cos x upon two. तो यहाँ पे लगा देते हैं, क्या हो गया, integration one plus cos x upon two d x. ठीक, वन अपान टू बाहर कर लेंगे, one upon two integration one plus cos x d x. ठीक, अब क्या करते हैं, दोनों पदों को अलग-अलग कर लेते हैं। क्या हो गया, one upon two integration one d x plus integration cos x d x. ठीक, अब क्या हो जाएगा, वन अपान टू, वन का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स प्लस कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स और प्लस सी। तो cos square x by two का इंटीग्रेशन क्या होगा, one upon two x plus sine x plus c. अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना कि हमने बताया cos square x, sine square x, tan square x, cot square x, sine cube x, cos cube x और tan cube x, cot cube x के समाकलन नहीं होते हैं। ठीक, तो इनको ऐसे हम चेंज कर लेंगे। ठीक, इसके बाद सोलह नंबर है integration sec x plus tan x upon sec x minus tan x d x. ठीक, बताओ इसका इंटीग्रेशन कैसे किया जाए। देखो इसमें हम ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, परिमेयकरण करते हैं। क्या करते हैं, या ऐसे लिख सकते हैं, परिमेयकरण क्या होता है, हर में जो वैल्यू होती है उसके विपरीत चिन्ह से ऊपर नीचे गुणा किया जाता है। ठीक, तो यहां पर क्या लिखेंगे, sec x plus tan x से ऊपर नीचे गुणा करने पर। ठीक, परिमेयकरण में क्या होता है, जो हर में नी-, बीच में चिन्ह दिया होता है उसके विपरीत चिन्ह से किया जाता है। ठीक, तो क्या हो जाएगा, integration sec x plus tan x upon sec x minus tan x. करना क्या है अपने को, sec x plus tan x ऊपर नीचे गुणा करना है, sec x minus tan x और ये dx plus.
अब देखो ऊपर तो सेम लिखा हुआ है, होल स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। तो ऊपर क्या बन जाएगा, sec x plus tan x का होल स्क्वायर। नीचे में देखो क्या लिखा है, इसको a मान लो, इसको b मान लो, तो a minus b a plus b, ठीक। तो a minus b a plus b बराबर क्या होता है, a square minus b square. तो sec square x minus tan square x, यही बनेगा। Sec square x minus tan square x की वैल्यू कितनी होती है, देखो सूत्र पढ़ा है, सूत्र होता है one plus sec square x, नहीं one plus tan square x बराबर सेक स्क्वायर एक्स, पढ़ा है। टेन स्क्वायर एक्स को बराबर के उधर ले जाते हैं तो बनेगा one equal sec square x, tan square को जब इधर लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, तो sec square x minus tan square x की वैल्यू कितनी होती है, वन, तो इसके स्थान पर वन लिख लेंगे, ठीक। और ऊपर क्या है, a plus B का होल स्क्वायर लिखा है, तो a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b. तो साथ में इसको खोल भी लेते हैं, क्या हो जाएगा, integration sec square x plus tan square x plus two sec x tan x, और नीचे कितना हो गया, वन डी एक्स, ठीक। अब क्या करते हैं, यहां पर कितने पद हैं, एक दो तीन, तीनों पदों को अलग-अलग कर लेते हैं या इसको थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं। देखो जब तीनों पदों को अलग-अलग करोगे तो बच-, क्या बनेगा, integration sec square x d x plus integration tan, tan square x d x plus two sec x tan x d x, ठीक। टेन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन तो होता नहीं है, तो टेन स्क्वायर एक्स को हम चेंज कर लें यहीं पर, ठीक। तो जब टेन स्क्वायर एक्स को चेंज करेंगे यहां से क्या बनेगा, वन को उधर ले जाएंगे, तो टेन स्क्वायर एक्स बराबर सूत्र क्या बनेगा, sec square x minus one. तो टेन स्क्वायर इतने के स्थान पर हम क्या लिख देंगे, sec square x minus one. तो क्या बनेगा, बराबर integration sec square x plus tan square x का तो इंटीग्रेशन होता नहीं है ना, तो इसके स्थान पर हम क्या लिखेंगे, sec square x minus one plus two sec x tan x और ये d x. Sec square x sec square x जुड़ जाएगा, क्या हो गया, बराबर इंटीग्रेशन सेक स्क्वायर एक्स और सेक स्क्वायर एक्स हो गया two sec square x minus one plus two sec x tan x और ये dx। अब तीनों पदों को अलग अलग कर लेते हैं। क्या हो गया, integration two sec square x d x minus one d x plus integration two sec x tan x d x. ठीक, अब क्या करते हैं, ये जो अंक हैं इनको भी बाहर कर लेते हैं। Two sec square x d x minus one का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स प्लस टू बार कर लिया sec x tan x d x. अब बताइए सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, tan x। अभी हमने बताया था सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, tan x। और सेक एक्स tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, सेक एक्स tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, सेक एक्स प्लस सी। ठीक, तो यहां पर क्या बन जाएगा, टू सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, tan x minus x plus two, और इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, सेक एक्स प्लस सी। चाहो इनको पास पास कर लीजिए और दो कॉमन कर लीजिए, या ऐसे ही छोड़ दो। ठीक, तो इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, two tan x minus x plus two sec x plus c. चाहो तो इनको पास पास करके टू कॉमन कर लो। ठीक, अच्छा क्वेश्चन है। ठीक, इसके बाद अगला क्वेश्चन है सत्रह number, integration sec x upon sec x plus tan x d x. इसका इंटीग्रेशन कैसे किया जाए? क्या नहीं, परिमेयकरण से वो नीचे बन जाएगा, ऊपर क्या बनेगा, बन जाएगा, बन जाएगा। तो देखो क्या करते हैं, इसका भी परिमेयकरण कर लेते हैं। क्या करते हैं, sec x minus tan x से ऊपर नीचे गुणा करने पर क्या बनेगा, बराबर integration sec x upon sec x plus tan x, ऊपर गुणा हो जाएगी sec x minus tan x, नीचे हो जाएगा sec x minus tan x और ये dx। Sec x से ऊपर गुणा करते हैं, sec x और sec x की गुणा कितनी होती है, sec square x, और माइनस sec x और tan x की गुणा sec x into tan x, और नीचे देखो वर्गांतर वाला सूत्र बन जाएगा, नीचे क्या बन जाएगा, sec square x minus tan square x dx। इसकी वैल्यू अभी बताई थी कितनी होती है, वन। अभी इसकी वैल्यू निकाली थी ना, कितनी होती है, वन। तो क्या बन जाएगा, integration sec square x minus sec x tan x upon one d x. अब दोनों पदों को अलग अलग कर लेते हैं। Integration sec square x d x minus sec x tan x d x. Sec x का इंटीग्रेशन क्या होता है, अभी हमने बताया था यहां पे कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन होता है tan x, बताया था, माइनस, और यहीं पे बताया था कि सेक एक्स tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, सेक एक्स, क्या होता है, सेक एक्स प्लस सी। तो इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, tan x minus sec x plus c. इसके बाद one upon one plus integration, कौन सा क्वेश्चन है ये, अठारह number, integration one upon one plus sine x d x, इसका कैसे किया जाए, अच्छा सवाल है, इसको दो तीन बार लगाना, ठीक। क्या करते हैं, one upon integration one upon one plus, देखो साइन एक्स को क्या लिख सकते हो, सूत्र पढ़ा है कॉस नब्बे माइनस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है? साइन थीटा होता है। कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। तो हम साइन थीटा के स्थान पर कॉस नब्बे माइनस थीटा का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक। तो हम साइन एक्स के स्थान पर क्या लिखेंगे? Cos pi by two minus x और ये dx, ठीक। देखो pi by two minus x इतने पूरे को थीटा मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं? तो यहां पर क्या बनेगा? कॉस थीटा बनेगा। अब कॉस थीटा का ऐसा सूत्र खोल दें कि ये वन कैंसिल हो जाए, क्या हो जाए? कैंसिल हो जाए। तो बताइए क्या सूत्र होगा कॉस थीटा का? वन कैंसिल हो जाए, वन माइनस का होना चाहिए, तो कॉस वाला ही लगा देते हैं, two cos square theta by two minus one, ठीक। वन को इधर लाते हैं तो प्लस का हो जाएगा, वन प्लस कॉस थीटा बराबर two cos square theta by two, और टू इसके नीचे आ जाएगा तो बन जाएगा one plus cos theta upon two बराबर cos square theta by two, ठीक। लेकिन क्या कर रहे थे हम? ये कुछ करना ही नहीं है, यहां पर तो वन कट, काटना है ना, तो ये करना ही कहाँ है, ये कॉस स्क्वायर यहां पे कहाँ है? हाँ, तो कॉस थीटा का ये सूत्र खोल देंगे, ठीक। और थीटा के स्थान पर कितना रखेंगे? Pi by two minus x. तो यहां पर क्या बन जाएगा? Cos pi by two minus x बराबर two cos square pi by two minus x minus one. ये वाला सूत्र यहां पे रखेंगे, ठीक। क्या हो जाएगा? वन अपान वन प्लस इसकी वैल्यू कितनी है? Two cos square pi by two minus x minus का वन और ये डी एक्स, ठीक। इसके बाद क्या हो जाएगा? माइनस का वन और प्लस का वन कट गया, क्या बचा? Integration one upon two cos square pi by two minus x d x. अब वन अपान टू को बाहर कर लेते हैं, one upon two integration one upon cos square pi by two minus x d x. जब कॉस स्क्वायर एक्स को ऊपर ले जाएंगे तो कॉस स्क्वायर एक्स किस में चेंज हो जाएगा? सेक स्क्वायर एक्स, क्योंकि कॉस का उल्टा सेक होता है, ठीक। तो क्या हो जाएगा? वन अपान टू ये ऊपर चला गया, हो गया sec square pi by two minus x और डी एक्स।
माना pi by two minus x बराबर टी, इसको टी मान लेते हैं। तो देखो पाई बाई टू का अवकलन कितना होता है, जीरो, माइनस एक्स का अवकलन कितना होता है वन, और ये हो जाएगा d t upon d x. तो माइनस वन बराबर डी टी बटा डी एक्स, त्रिक गुणा करते हैं, माइनस डी एक्स बराबर डी टी और डी एक्स बराबर माइनस चिन्ह इधर भेज देते हैं, माइनस का डी टी। ठीक, अब क्या हो गया, बराबर one upon two integration sec square और इसके स्थान पर कितना रख देंगे टी, और dx की वैल्यू है माइनस का dt, माइनस चिन्ह बाहर कर लेते हैं तो कितना हो गया minus one upon two integration sec square t, और सेक स्क्वायर टी का इंटीग्रेशन कितना क्या होता है tan t. Sec square x का इंटीग्रेशन क्या होता है, देखो sec square x d x का integration tan x plus c होता है, और जब यहां पर टी है तो यहां पर टी हो जाएगा। Sec square t d t का इंटीग्रेशन क्या बनेगा, tan t बनेगा, होगा कि नहीं होगा। तो यहां पर कितना आ जाएगा tan t plus सी, और टी की वैल्यू कितनी है ये, तो कितना हो गया माइनस एक बटा दो tan pi by two minus x plus c. तो integration one upon one plus sine x d x का हल कितना आएगा minus one upon two tan pi by two minus x plus c. ठीक, अच्छा क्वेश्चन है, इसको हम परिमेयकरण से भी लगा सकते हैं, परिमेयकरण से भी लगा सकते हैं। बताएंगे कर लोगे, लगाना ना हो तो कल पूछना। ठीक, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इसके बाद क्वेश्चन है 19 number, number integration sine square x upon one plus cos x d x. ठीक, बताओ कैसे किया जाए।
देखो नीचे तो बन गया कि cos x का ऐसा फार्मूला खोल दे वन कट जाए, ठीक। और यहाँ पे sin x है, sin x का भी तो फार्मूला होता है बाई टू में, two sine x by two into cos x by two, तो इसका भी सूत्र खोल देंगे, ठीक। देखो sin x का सूत्र क्या होता है, sin x का होता है two sine x by two into cos x by two, और cos x का सूत्र क्या होता है, two cos square x by two minus one, ये होता है। दोनों सूत्र यहाँ पे लगा देते हैं, बराबर इंटीग्रेशन साइन एक्स का सूत्र होता है two sine x by two into cos x by two, और ये स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लिया, अपान में क्या बनेगा one plus cos x. Cos x का सूत्र क्या होता है two cos square x by two minus one और डी एक्स। तो माइनस वन और प्लस वन कट गया, ऊपर स्क्वायर कर देते हैं तो हो गया इंटीग्रेशन, दो का स्क्वायर हो गया चार, sine square x by two cos square x by two, नीचे बचा है two cos square x by two d x. दो से दो कट, चार कट गया और ये पूरा पूरा कट गया। दो बार कर लेते हैं sine square x by two d x. अभी हमने बताया था कि sine square x by two का इंटीग्रेशन नहीं होता है, कहां होता है, नहीं होता है ना, याद रखो किसका किसका नहीं होता है, sine square x by two, cos square x by two, tan square x by two, cot square x by two, sine cube x, cos cube x, tan cube x और काट क्यूब एक्स, इनके क्या होते हैं, समाकलन नहीं होते हैं। तो क्या करते हैं, sine square x by two को चेंज कर लेते हैं और sine square x by two को चेंज कर लेते हैं कास वाले फार्मूले से। तो कास का हम फार्मूला खोलते हैं साइन वाला, one minus two sine square x by two. करते क्या है, देखो इस वाले पद को इधर लाते हैं तो ये प्लस का हो जाएगा और कास एक्स को उधर ले जाते हैं तो ये माइनस का हो जाएगा, ठीक। और दो जो है इसको भी इसके नीचे ले जाते हैं तो क्या हो गया, sine square x by two बराबर one minus cos x upon two, ठीक। तो इसके स्थान पर हम क्या लिखते हैं, two sine square x by two की वैल्यू कितनी है, one minus cos x upon two d x. ये टू और ये टू कैंसिल हो गया, अब क्या करते हैं, दोनों पदों को अलग-अलग कर लेते हैं, तो क्या बनेगा, integration one d x minus integration cos x d x. One का इंटीग्रेशन कितना होता है, एक्स माइनस, और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, साइन एक्स प्लस सी। ठीक, तो इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, x minus sine x plus c. ठीक, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन बचा है, लास्ट क्वेश्चन है twenty number, integration cos x minus cos two x upon one minus cos x. ठीक, बताओ क्या करें, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए, बताओ। देखो करते क्या है, ऊपर cos C minus cos D का सूत्र लगा देते हैं, बनता है कि नहीं बनता है, cos C minus cos D, और नीचे वन कटने वाला फार्मूला बन जाएगा। ठीक, तो सूत्र बताइए, cos C minus cos D, cos C minus cos D का सूत्र क्या होता है, बोलो क्या होता है, two sine C plus D by two into sine D minus C by two. ये चौथा वाला होता है, चौथे वाले में जो ये माइनस वाला पद होता है वो डी माइनस सी होता है, और बाकी सब में क्या होता है, सी माइनस डी होता है। ठीक, तो यहां पर क्या बनेगा, देखो टू का two sine C plus D, इसको हमने सी माना है और इसको डी माना है, तो क्या हो गया, x plus two x upon two into sine two x minus x upon two.
नीचे वन कटने वाला सूत्र लगाएंगे कॉस एक्स का, यहां पे कौन सा सूत्र लगेगा, one minus two sine square x by two. <coughs> क्या हो गया, वन माइनस कॉस एक्स का सूत्र कौन सा लगाएंगे, ये वाला, one minus two sine square x by two और ये डी एक्स। क्या हो गया, दो बाहर कर लो, इंटीग्रेशन साइन एक्स और टू एक्स कितना हो गया, three x upon two into sine two x से एक्स घटा देंगे कितना बचेगा, x by two upon one. जब ब्रैकेट हटाएंगे तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, क्या हो जाएगा, minus one plus two sine square x by two और डी एक्स। वन माइनस का ये प्लस का वन कैंसिल हो गया, क्या बचा टू, यहां पर क्या है sine three x upon two into sine x by two, नीचे क्या बचा two sine square x by two. एक तो ये कैंसिल हो गया और ये टू और ये टू भी कैंसिल हो गया, ठीक। क्या हो गया, integration sine three x by two upon sine x by two. अब बताओ आगे कैसे हल होगा। देखो इसको हम क्या करते हैं, x by two को थीटा मान लेते हैं, तो साइन थ्री थीटा बन गया, क्या बन गया, साइन थ्री थीटा। और साइन थ्री थीटा का सूत्र क्या होता है, three sine theta minus four sine cube theta. यहां से साइन थीटा कॉमन भी हो जाएगा, कॉमन कर लेते हैं, साइन थीटा कॉमन कर लिया, बचा three minus four sine square theta, और थीटा के स्थान पर कितना लगा देते हैं, एक्स बाई टू, तो आ जाएगा sine three x by two बराबर sine x by two three minus four sine square x by two, ठीक। तो sine three x by two की वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगी, तो यहां पे लगा देते हैं, क्या आएगा, साइन एक्स बाई टू अंदर बचेगा three minus four sine square x by two और नीचे sine x by two d x. यहां तक समझ में आ गया। अब देखो ये चीज और ये चीज क्या हो गई, कट गई।
अब यहाँ पर दो पद हैं, दोनों पदों को हम अलग-अलग कर लेते हैं। क्या हो गया, integration three d x minus integration four sine square x by two d x. Three बार कर लेते हैं, integration one d x minus four को बाहर कर लेते हैं, integration sine square x by two d x. Three one का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स माइनस फोर, और इसका इंटीग्रेशन कैसे किया जाएगा, हमने बताया था साइन स्क्वायर वाले पद का इंटीग्रेशन नहीं होता है, तो क्या करते हैं, इसको हम चेंज कर लेते हैं। और ये क्वेश्चन हम बहुत बार बता चुके हैं, बता चुके हैं, कास स्क्वायर वाले भी बताए हैं, साइन स्क्वायर वाले भी बताए, टेन स्क्वायर वाला भी बताया और काट स्क्वायर वाला भी बताया, ठीक। तो उसी टाइप से ये करना है। आगे का क्वेश्चन तुम ही लोग सॉल्व करोगे, नहीं होता है तो कल पूछना, ठीक। तो ये क्वेश्चन समझ में आया है? ठीक।